श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? मंगलवार के दिन एक कपूर और दो लौंग से अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके विधि पूर्वक आपको समझाने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार से आपको यह अद्भुत उपाय करना है। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। जीवन में जब परेशानी बढ़ जाती है, जब आपको ऐसा लगे कि चारों तरफ से अंधेरा छा गया है, आप एक ऐसे दलदल में फंसे हुए हैं जहां से आपको रास्ता दिख ही नहीं रहा है, तो आपको विपदा के समय में संकट मोचन का सहारा लेना चाहिए, यानी कि आपको हनुमान जी की शरण में जाना चाहिए। कैसी भी पीड़ा हो, कैसी भी परेशानी हो, मंगलवार के दिन कपूर और आपको लौंग से अचूक उपाय करना है। जीवन के हर कष्ट आपके दूर हो जाएंगे। हिंदू धर्म में हम जब भी पूजा करते हैं, कुछ भी क्रियाएं करते हैं, तो उसमें कपूर पूजा में अवश्य होता है। कपूर का प्रयोग जो होता है वो ज़रूरी माना जाता है। जब भी देखेंगे कि हमारे घर में कुछ हवन हो रहा है, कुछ पूजा हो रही है, तो कपूर ज़रूर उपयोग में आता है। मान्यता के अनुसार कपूर अगर घर में नियमित रूप से जलाया जाए तो नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है और आज हम इसी बारे में बात करेंगे। मंगलवार के दिन आप किसी भी मंगलवार के दिन कर सकते हैं, आज भी कर सकते हैं और साथ ही साथ होलाष्टक जो 10 से 17 के बीच में जो भी मंगलवार और शनिवार आएंगे उस दिन भी ये उपाय आपको करना चाहिए, क्योंकि होलाष्टक के समय नकारात्मक शक्तियां जो रहती हैं वो ज़्यादा हावी होती हैं, इसीलिए आपको हनुमान जी की शरण में जाना चाहिए और उस समय तो आपको ये लौंग और कपूर का उपाय तो ज़रूर करना चाहिए। आपको करना ये है कि मंगलवार की रात में सूर्यास्त के बाद आपको ये उपाय करना है। एक कपूर का टुकड़ा लेना है और एक माटी का दीपक लेना है। कपूर के टुकड़े को माटी के दीपक के अंदर रख देना है और साथ ही साथ आपको दो लौंग लेना है। दो लौंग को आप आपके हाथ में रखेंगे और आपकी जो भी समस्या है उन दोनों लौंग में आपको बोल देनी है। ध्यान रखें, मुट्ठी बंद करें और आप आपकी जो भी समस्या है वो लौंग में आपको बोल दें। ध्यान रखें, आप माटी का दीपक भी ले सकते हैं या थाली का उपयोग भी कर सकते हैं। आपको क्या करना है, ये दोनों लौंग आपको कपूर के ऊपर रख देनी है और उसके बाद आपको कपूर को जला देना है। ध्यान रखें, ये जो जलता हुआ कपूर और दो लौंग है ये आपको आपके पूरे घर में दिखाना है, ताकि आपके जीवन से, आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा जो है वो सब समाप्त हो जाए, धन की जो मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं, वो भी दूर हो जाए। देखिए, अगर आपके यहाँ चांदी की कटोरी है ना, तो आपको कपूर और लौंग चांदी की कटोरी में जलाना चाहिए, नहीं तो आप थाली में भी जला सकते हैं। जीवन में धन संबंधित मुश्किलें, परेशानियां, दारिद्रता को दूर करने के लिए, समाप्त करने के लिए और सुख और शांति को प्राप्त कराने के लिए, दुर्भाग्य को दूर कराने के लिए रूठा हुआ भाग्य को वापस लाने के लिए आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। देखिए, होलाष्टक जो है वो 10 से 17 के बीच में, यानी कि 8 दिन का होता है, तो 10 से 17 तारीख तक इस बार है। तो आपको नहाने के पानी में आप कपूर का तेल डाल करके या कपूर को थोड़ा सा चूर करके आपको नहाने के पानी में डाल देना चाहिए और आपको स्नान करना चाहिए, क्योंकि होलाष्टक के समय नकारात्मक शक्तियाँ सबसे ज़्यादा हावी होती है, इसीलिए इस प्रकार से आप कपूर का उपयोग कर सकते हैं। देखिए, एक और उपाय आप मंगलवार के दिन कर सकते हैं। अगर आपके घर में क्लेश ज़्यादा रहता हो, लड़ाई झगड़े ज़्यादा होते हो, तो आपको क्या करना है कि कपूर का जो टुकड़ी है वो आपको ले करके घी में डुबोकनी है और उसे आपको जला देना है। और उसके बाद जैसे ही ये जल जाएगी, इसको आपको पूरे घर में दिखा देना है। इससे आपके घर का जो क्लेश है, जो नकारात्मक शक्तियाँ जो पैदा हो चुकी हैं, वो सब दूर हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपको ये उपाय करना है। अगर कुछ भी समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, गलत बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।